नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाली इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपके पास ATM card है या फिर आधार कार्ड है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपके लाइफ में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाला है। इसलिए इस वीडियो को आपको एक बार ज़रूर देखना होगा। और दोस्तों अगर इस वीडियो को एक बार देख लेते हैं तो दोस्तों जो आपके लाइफ में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाला है उस प्रॉब्लम से आप बच सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आपके पास ATM card है तो ATM card को सुरक्षित कैसे रखना होगा, क्योंकि दोस्तों अभी के डेट में फ्रॉड लोग इतना तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहा है और साथ में टेक्निक इतना आगे चला गया है कि अगर आपके बैंक से पैसा काट भी लिया जाता है तो आपको पता भी नहीं चलेगा। तो दोस्तों इसलिए आपको ATM card को सुरक्षित रखना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ATM card को सुरक्षित रखने के लिए सबसे पहले ATM card में लॉक करके आपको रखना होगा। और दोस्तों अगर आपको ज़रूरत पड़ जाता है तो आप एक चुटकी में उसे अनलॉक कर सकते हैं। दोस्तों लॉक करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि अगर कितना भी बड़ा फ्रॉड आपके साथ किया जाए तो आपके साथ फ्रॉड नहीं होने वाला है। तो दोस्तों ATM card में लॉक लगाने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, अपना मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना होगा S B I Q U I C K. उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से ऐप्स ओपन हो जाता है। और दोस्तों ये ऐप जो है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से वेरीफाई है। तो इस ऐप्स को सबसे पहले आपको इंस्टॉल कर लेना होगा। तो चलिए इस ऐप्स को हम सबसे पहले इस प्रकार से ओपन कर लेते हैं। ऐप्स ओपन होने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है एटीएम। तो सबसे पहले क्या करना होगा, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है ATM card switch on off, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों सबसे पहले क्या करना होगा, तो दोस्तों इस बॉक्स में अपना ATM card का 4 डिजिट इस बॉक्स में फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन दिया गया है, ऑन का ऑफ का। तो दोस्तों अगर आप ATM card को ऑफ करना चाहते हैं तो दोस्तों क्या करना होगा, तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता ऑफ, तो ऑफ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए एटीएम नंबर, यहाँ ATM card नंबर यहाँ फिलअप कर लिए हैं। उसके बाद ऑफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद हम सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों क्या करना हो, ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मैसेज का ऑप्शन आ जाता है। अब आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों जो बैंक में आपके मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर से आपको सेंड करना होगा इस प्रकार से। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सेंड कर दिए हैं। अब हम बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा वेट करते हैं, बैंक की तरफ से एक मैसेज आएगा, उस मैसेज को हम यहाँ पे इंतजार कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैसेज जो है कि इस प्रकार से यहाँ पे आ गया है। तो चलिए इस मैसेज को हम ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैसेज इस प्रकार से यहाँ पे आ गया कि dear customer your request for switching off, यानी आपका एटीएम को जो है उसको ऑफ कर दिया गया है, यानी लॉक लगा दिया गया है। और यहाँ पे आपको ATM card नंबर भी देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली, और आपको यहाँ पे एक रेफरेंस आईडी नंबर मिल जाता है। इसी प्रकार से दोस्तों अगर आपको कोई ज़रूरत पड़ जाता है ATM card को, तो ऑन करने के लिए आपको क्या करना होगा, ऑन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना, यानी सिलेक्ट कर लेना और यहाँ पे आपको एटीएम का लास्ट फोर डिजिट फिलअप कर लेना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और दोस्तों यहाँ पे देखिए मैसेज चला गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम चलिए वेट कर लेते हैं, मैसेज बैंक की तरफ से एक मैसेज आएगा, तो चलिए उस मैसेज का इंतजार करते हैं। तो दो-, दोस्तों यहाँ पे देखिए मैसेज इस प्रकार से आ गया है। इस मैसेज को मैं यहाँ पे ओपन कर लिया हूँ और दोस्तों यहाँ पे देखिए दिया गया है, यहाँ पे देखिए dear customer your request for switching on, यहाँ पे देखिए लिख दिया ऑन एटीएम सर्विस। यहाँ ATM number, ATM card number देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे देखिए प्रोसीड सक्सेसफुली यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है कि ATM card को लॉक करके रख सकते हैं और लॉक करने के बाद इस प्रकार से अनलॉक कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड को आपको सुरक्षित किस प्रकार से रखना होगा, क्योंकि दोस्तों बैंक में आधार कार्ड लिंक रहता है और लिंक रहने के वजह से आपके बैंक से पैसा काट लिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों अभी के डेट में इतना आगे फ्रॉड लोग चला गया है कि आधार ओटीपी के माध्यम से या फिर बायोमेट्रिक के माध्यम से जो है कि पैसा काट लिया जाएगा। तो दोस्तों आपको कैसे सुरक्षित रखना है, तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले अपना मोबाइल का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में टाइप करना है यू आई डी ए आई. उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है यू आई डी ए आई, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। उसके बाद दोस्तों इस पे आपको टच करना होगा। इस प्रकार से टच करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से ओपन हो जाता है। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को फिलअप कर देना, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड कर दिया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में फिलअप कर देना। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉक अनलॉक बायोमेट्रिक्स, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपके आधार कार्ड में लॉक लगा दिया गया। यहाँ पे देखिए your biometrics have been locked successfully. अब दोस्तों यहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिल जाता है कि आपके आधार कार्ड में लॉक लगा हुआ है। अब दोस्तों अगर आपको ज़रूरत पड़ जाता है आधार कार्ड के, तो अब आपको क्या करना होगा अनलॉक करने के लिए, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है एक बॉक्स, इस बॉक्स पे आपको टिक आउट कर देना है। और यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है कि अगर आप लॉक जो हटा रहे हैं कि थोड़ा देरी के लिए लॉक हटा रहे हैं या फिर हमेशा हमेशा के लिए, तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे देखिए देखने के लिए मिल जाएगा नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अनलॉक हो गया है। तो दोस्तों अगर आप आधार कार्ड में और ATM कार्ड में इस प्रकार से लॉक करके रखते हैं तो दोस्तों आपके साथ कोई भी फ्रॉड नहीं कर सकता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।